आज का Azad Sipahi अखबार आपने पढ़ा क्या? पढ़ते रहिए अपना लोकप्रिय दैनिक अखबार Azad Sipahi.
नमस्कार, Azad Sipahi के न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है। मैं हूं चाहत सना। आज के प्रमुख समाचार कुछ इस प्रकार हैं। मैट्रिक-इंटर की कॉपियों का मूल्यांकन आज से, जून के अंत या जुलाई के पहले सप्ताह में आएगा रिजल्ट। निजी स्कूल फीस विवाद पर मांग पत्र सौंपेंगे प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन। बाबूलाल ने कहा, टाटा मोटर्स को खोलने की अनुमति दे सरकार। प्रदेश कांग्रेस ने मनाई पंडित नेहरू की पुण्यतिथि। वर्क फ्रॉम होम से थके लोगों का हो रहा मनोरंजन। टेक्निकल छात्र संघ ने की पहल। अब खबरें विस्तार से। झारखंड बोर्ड 10वीं 12वीं की कॉपियों का मूल्यांकन 28 मई से शुरू होगा। इसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। इसी के साथ ही इसका रिजल्ट भी जून के अंत या जुलाई के पहले सप्ताह में आएगा। गुरुवार से मैट्रिक के अलावा इंटर कॉमर्स और साइंस की कॉपियों का मूल्यांकन होगा। आर्ट्स की कॉपी का मूल्यांकन जून से शुरू होगा। इन कॉपियों के मूल्यांकन के लिए 19 जिलों में 67 मूल्यांकन केंद्र बनाए गए हैं। बोर्ड की उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन कार्य में करीब 9,500 शिक्षक शामिल किए गए हैं। बता दें कि मूल्यांकन के कार्य करीब 2 महीने लेट शुरू हो रहा है। कोरोना संक्रमण और देशव्यापी लॉकडाउन के कारण कॉपियों के मूल्यांकन में देरी हुई है। कोविड-19 के वैश्विक प्रकोप को देखते हुए नेशनल प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन के केंद्रीय कमेटी की ऑनलाइन बैठक की गई। स्कूलों को चलाने पर आ रही समस्याओं पर चर्चा की गई। इसके साथ ही शिक्षा मंत्री jagarnath mahto द्वारा 3 माह की फीस नहीं लेने के बयान पर विरोध जताया गया। बैठक में इस संबंध में मांग पत्र मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और शिक्षा मंत्री jagarnath mahto को दिए जाने पर सहमति बनी। भाजपा विधायक दल के नेता babulal marndi ने सरकार से टाटा मोटर्स को खोले जाने की अनुमति देने का आग्रह किया है। सीएम हेमंत सोरेन को लिखे पत्र में उन्होंने कहा है कि लॉकडाउन के कारण राज्य में कई जगहों पर इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज बंद पड़ी हैं। आदित्यपुर इंडस्ट्रियल एरिया एशिया के सबसे बड़े इंडस्ट्रियल एरिया में शुमार है। लॉकडाउन के बीच चंद कंपनियों को खोलने की इजाजत मिली है, लेकिन शहरी क्षेत्र का हवाला देकर टाटा मोटर्स को बंद रखा गया है। टाटा मोटर्स को खोलने की अनुमति देने से कई कंपनियों और श्रमिकों को राहत मिलेगी। प्रदेश कांग्रेस की ओर से बुधवार को पार्टी कार्यालय में देश के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की पुण्यतिथि मनाई गई। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष और मंत्री rameswar orao की अध्यक्षता में उनके चित्र पर माल्यार्पण कर श्रद्धा सुमन अर्पित किया गया। मौके पर उन्होंने कहा कि पंडित जवाहरलाल नेहरू न सिर्फ भारत के प्रधानमंत्री थे, बल्कि वे आधुनिक भारत के निर्माता थे। उन्होंने कहा कि उनके पद चिन्हों पर चलकर ही हम उन्हें सच्ची श्रद्धांजलि अर्पित कर सकते हैं। वैश्विक महामारी में टेक्निकल छात्र संघ एक ऐसा कार्यक्रम लेकर आया है जिसमें न सिर्फ लोगों को जागरूक करने में मदद मिल रही है, बल्कि वर्क फ्रॉम होम से थके हारे लोगों को मनोरंजन का एक साधन भी मिल रहा है। इनके Facebook लाइव सेशन में हर रोज टेक्निकल बैकग्राउंड के लोग आ रहे हैं और अपने कॉलेज के किस्से, कहानियां, जॉब ओरिएंटेड टिप्स पे डिस्कस करते हैं।
इससे न सिर्फ लोगों को एक अच्छा मनोरंजन मिल रहा है, साथ ही टेक्निकल पढ़ाई कर रहे युवाओं को बहुत सी चीजें जानने को मिल रही हैं। छात्रों की काउंसलिंग भी की जा रही है। इस कार्यक्रम का संचालन टेक्निकल छात्र संघ के बैनर तले हो रहा है। कार्यक्रम से जुड़ने के लिए टेक्निकल छात्र संघ के Facebook पेज पर मैसेज कर स्लॉट पाया जा सकता है। संघ वाइस प्रेसिडेंट अभिषेक बैनर्जी, अपूर्व सिंह, सोजोल चक्रवर्ती, रवि रंजन सिंह, विक्रम सिंह से भी संपर्क साधा जा सकता है।